Hello friends, welcome back to my channel Golu ki Saoji Rasoi. आज हम एक instant nashta तैयार करने वाले हैं जो कि बहुत ही टेस्टी रहेगा और क्रिस्पी भी रहेगा। तो चलो बनाते हैं। आज का नाश्ता हम बनाने वाले हैं पोहे से, तो इसलिए यहाँ पे मैंने एक कप poha लिया हुआ है और ये मैंने जाड़ा poha यहाँ पे यूज़ किया हुआ है। आप चाहे तो इसे पतले पोहे से भी बना सकते हो। पोहे को मैंने मिक्सिंग बाउल में डाल दिया है। अभी इसमें मैं डाल रही हूँ पानी और इसे दो तीन पानी से अच्छे से धो लेती हूँ ताकि पोहे की डर्ट पूरी निकल जाए। ये देखो, यहाँ पे मैंने पोहे को धो के ला लिया है। अभी हम पोहे को 10 मिनट भीगने के लिए छोड़ देते हैं। यहाँ पे मैंने एक मिक्सी का जार लिया हुआ है, उसमें डाल दिए हैं आठ दस लहसुन की कलियाँ, थोड़ा सा अदरक, तीन चार हरी मिर्च। उसके साथ ही इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच सौंफ। अभी मैं इसे दरदरा पीस लेती हूँ। ये देखो, यहाँ पे मैंने पीस के ला लिया है। ऐसे ही हमें पीसा हुआ चाहिए, एकदम बारीक नहीं चाहिए। इसमें जो सौंफ के टुकड़े आते हैं वो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। यहाँ पे poha भी हमारा अच्छे से भीग चुका है। ये देखो, पूरा पोहे ने पानी पी लिया है और अच्छे से भीग चुका है। ये देखो, ये टूट रहा है, मतलब ये अच्छे से भीग चुका है। अभी इसे हाथों से हम स्मैश करेंगे, तो इसे ऐसे ही हाथों से स्मैश करते जाएंगे दो तीन मिनट तक, तो ये poha टूट जाएगा। ये देखो, ऐसे ही हम पोहे को स्मैश करते जाएंगे। ये देखो, यहाँ पे poha पूरी तरह स्मैश हो चुका है। ये देखो, पूरा poha टूट चुका है। बस ऐसे ही हमें poha चाहिए। अभी हम पोहे में जो बारीक किया हुआ मसाला है वो डाल देते हैं। हरी मिर्च, अदरक, लहसुन का जो मसाला हमने बारीक करके रखा हुआ था वो इसमें डाल देते हैं। इसके साथ ही मैंने यहाँ पे लिया हुआ है एक उबला हुआ आलू। या आलू को भी मैं यहाँ पे ग्रेट करके डाल देती हूँ। आप चाहे तो इसे स्मैश करके भी डाल सकते हो। मैं यहाँ पे इसे ग्रेट करके डाल रही हूँ। अभी इसके साथ ही मैं इसमें डालूंगी एक बाउल गाजर, ग्रेटेड गाजर मैंने इसमें डाल दिया है। इसके साथ ही थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया, एक बारीक कटा हुआ प्याज, आधा नींबू का रस, आधा चम्मच इसमें डाल रही हूँ मैं जीरा, और एक चम्मच डाल रही हूँ तिल। के साथ ही इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच रेड चिली फ्लेक्स, थोड़ी सी हल्दी पाउडर, स्वादानुसार नमक। इसके साथ ही इसमें डाल रही हूँ मैं आधा बाउल बेसन। अभी ये सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनता है ये और बहुत टाइम तक के क्रिस्पी भी रहता है। ऐसे ही इसे हाथ से हम मिक्स करते जाएंगे तो ये एक डो के फॉर्म में तैयार हो जाएगा। बहुत ही जल्दी बन जाता है ये। ऐसे ही हाथ से इसे मिक्स करते जाना है। नाश्ता तैयार हो रहा है तब तक के आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर मेरे वीडियोस अच्छे लगते होंगे तो मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, ताकि मैं ऐसे ही नई नई नाश्ते की डिशेस आपके साथ शेयर करते रहूँ। ये देखो, ये यहाँ पे एक डो के फॉर्म में अभी तैयार हो चुका है। हमारा मिक्सचर अभी एकदम रेडी है। अभी मैं हाथ साफ करके आ जाती हूँ। यहाँ पे मैंने हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लिया है और जो डो हमने तैयार किया हुआ है उसमें से थोड़ा सा मिक्सचर हाथ में लेकर उसे हाथ से ऐसे प्रेस करेंगे और इसका एक नाश्ते का आकार दे देंगे। तो यहाँ पे मैं इसे दे रही हूँ सिलेंडर का आकार। बहुत ही जल्दी बन जाता है। ये देखो, ऐसे ही सिलेंडर के आकार में मैं यहाँ पे नाश्ता तैयार कर रही हूँ। आप चाहे तो इसे वड़े के आकार में भी बना सकते हो, आपको जो भी आकार अच्छा लगता हो आप उस आकार में बना सकते हो। मैं यहाँ पे सिलेंडर के आकार का, cutlet के आकार के बना रही हूँ। बहुत ही जल्दी बन जाते हैं ये। ये देखो, ऐसे ही मैं बाकी के तैयार करके रख लेती हूँ। ये देखो, यहाँ पे मैंने पूरा नाश्ता तैयार करके रख लिया है। ये देखो, बहुत ही मस्त दिख रहा है। अभी ये नाश्ते को हमें तलना है, तो उसके लिए मैंने गैस पर कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रख दिया है। तेल जब अच्छे से गरम हो तब हम ये नाश्ता इसमें डाल देते हैं। यहाँ पे तेल एकदम गरम चाहिए, नहीं तो नाश्ता हमारा फूट जाएगा, इसलिए इसे हमें एकदम गरम गरम तेल में ही डालना है और इसे हमें हाई टू मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है। इस ये देखो, जितना कढ़ाई में आया उतना मैंने इसमें डाल दिया है और अभी हमें इसे मीडियम फ्लेम पे पकाना है। जब ये एक तरफ से थोड़ा सा कड़क होना चालू हो जाए तब हम इसे पलटी कर देंगे ताकि ये पूरे साइड से अच्छे से पक जाए। से ऐसे ही हम अल्टी पलटी करते हुए high flame to medium flame पे पकाएंगे।
ये देखो, यहाँ पे नाश्ते का कलर चेंज हो चुका है। ये देखो, ये अच्छे से पक चुका है। अभी मैं इसे निकाल लेती हूँ। बहुत ही मस्त दिख रहा है और खुशबू भी बहुत ही बढ़िया आ रही है। अभी ये नाश्ते को मैं निकाल लेती हूँ। सारे नाश्ते को मैं ऐसे ही निकाल लेती हूँ और जो बाकी का बचा हुआ नाश्ता है उसे भी ऐसे ही तल लेती हूँ। तो ये बन गया हमारा pohe ka nashta. पोहे के cutlet देखो कितने मस्त दिख रहे हैं। ये देखो कितना मस्त दिख रहा है। ऊपर से एकदम क्रिस्पी बना हुआ है, एकदम ही क्रिस्पी है और अंदर से पूरा सॉफ्ट है और अंदर तक अच्छे से पक चुका है। खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना। Thank you.